धर्म और धर्मसार में अंतर क्या है? यसे आम का फल है आम के फल में छिलका भी है, गुठली भी है और रस भी है तो किसी को यदि आम खाना है एक जो मूर खोओंगे वो क्या करेंगे? बोले वो रस को फेंक के छिलका गुठली को ग्रहन करते हैं तो जो रस को फेंक करके छिलका और गुठली को ग्रहन करते हैं वो धर्म नहीं है, वो धर्म का आभास है उसको हम एक नाम दे सकते हैं, धर्म आभास धर्म है नहीं, धर्म दिखाई जरूर पड़ रहा है पर धर्म है नहीं, धर्म का आवास है और छिलका गुठली के सहित फल को खा लेना ये धर्म है क्योंकि छिलका फल की रक्षा करता है और गुठली उसकी परमपरा को बचाने में शयोग करती है तो उसके साथ में ग्रहन करना ये धर्म है लेकिन छिलका और गुठली को फेंक करके आम के रस को पी जाना ये धर्म का सार है मैंगो जूस पीते हैं अब ला तो छिलका गुठली फेंक के केवल आम का रस पी जाना ये क्या है धर्म का सार है पर बसिष्ठ जी कहते हैं समुझव कहव करव तुम जोई धरम सार जगव